कल रात से दोस्तों मैं देख रहा हूं कि अलग अलग पोर्टल्स आर्टिकल निकाल रहा है, ये दावा कर रहा है कि शाहरुख खान की जो फिल्म है dunki वो क्रिसमस पे नहीं आएगी। उसके बाद फैंस बेचैन हो गए, परेशान हो गए कि भैया क्यों नहीं आएगी। तो रीजन दिया जा रहा है कि भाई इस फिल्म का जो पोस्ट प्रोडक्शन है वो कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, वीएफएक्स कंप्लीट नहीं हो रहा है, इसलिए रिलीज नहीं होगा। अभी तक कुछ भी ऑफिशियल नहीं है दोस्तों, लेकिन मैंने पता की, मैंने टीम से जानकारी ली और वहां से पता है क्या पता चल रहा है, वहां से पता चल रहा है कि ये फिल्म पोस्टपोन नहीं होगी, ये फिल्म 22 दिसंबर को ही रिलीज होगी। ये दोस्तों 100% टीम की तरफ से जानकारी आ रहा है। अब ये न्यूज कौन फैलवाया भाई? अलग अलग पोर्टल्स को, अलग अलग बड़े बड़े वेबसाइट को कि dunki पोस्टपोन हो गई है। चलो अगर मान लेते हैं कि dunki पोस्टपोन भी हो जाए, क्योंकि आधी अधूरी फिल्म तो हमें नहीं देखनी है। जवान जैसे पोस्टपोन हुई थी, 2 जून को आने वाली थी, वीएफएक्स कंप्लीट नहीं था, इसलिए 7 सितंबर को आई। अगर जवान 2 जून को आती और आप कहते कि वीएफएक्स अच्छा नहीं है और फ्लॉप हो जाती, तो फिर आप क्या कहते हैं कि थोड़ा सा आगे ही डेट कर देते। ठीक यहाँ dunki के साथ भी है। अगर टीम पोस्टपोन कर रही है, वीएफएक्स के वजह से काम पूरा नहीं हो पा रहा है, क्योंकि प्रेशर डाला जा रहा है शाहरुख खान के ऊपर कि आप एक साल में 2 ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर दे दिए हैं, अब तीसरी, तीसरा देने की जरूरत नहीं है, तीसरी बार आने की जरूरत नहीं है। डिस्ट्रीब्यूटर चाहते हैं कि शाहरुख खान ना आए, इसलिए नहीं चाहते हैं कि salaar आ रही है, इसलिए चाहते हैं कि 2 बार आप ऑलरेडी इतनी बड़ी बड़ी हिट फिल्म दे दिए हैं, तीसरी बार आएंगे पब्लिक की आएगी। शाहरुख खान कह रहे हैं बैठ जाओ, बैठ जाओ बच्चों, बैठ जाओ, तीसरी बार भी शाहरुख खान की फिल्म आएगी तो पब्लिक आएगी, शाहरुख खान ऐसा कह रहे हैं दोस्तों। तो ये कंफर्म है टीम की तरफ से कि dunki पोस्टपोन नहीं हो रही है, ये फिल्म 22 दिसंबर को ही इंडिया में रिलीज होगी। 21 तारीख को ओवरसीज में इसका प्रीमियर रखा जाएगा, यानी एक दिन पहले ये फिल्म विदेश में रिलीज हो जाएगी। इंडिया में 22 तारीख को ये फिल्म रिलीज होगी। salaar की टीम नहीं ना ये न्यूज़ फैलवा रही है, आखिर ये न्यूज़ कहां से आया कि dunki पोस्टपोन हो रही है, कहां से न्यूज़ ये आया? क्योंकि मुझे लगता है कि ये salaar की जो टीम है ना, वो जानबूझ के एक इम्पैक्ट डालना चाहती है अपनी फिल्म को लेके कि अगर ये न्यूज़ आएगी dunki पोस्टपोन हो गई तो अपने आप salaar के बारे में बातचीत होना शुरू हो जाएगा। और ये बात सही है कि अगर dunki पोस्टपोन होगी तो लोग कहेंगे कि भाई salaar आ रही है, salaar आ रही है, तो dunki के पोस्टपोन होने से salaar को फायदा होगा, बिजनेस तो होगा ही, लेकिन मार्केटिंग अच्छा होगा, लोग बात करना शुरू कर देंगे कि dunki पोस्टपोन हो गई अब salaar. तो dunki जैसे ही पोस्टपोन होगी, dunki है कोई बड़ा न्यूज आएगा, dunki का पोस्टर आएगा, टीजर आएगा, तो salaar के बारे में ही बातचीत होगी। इसीलिए क्लैश किया इन्होंने कि भाई हमें फ्री पब्लिसिटी मिलेगा, इसलिए ये पीआर से न्यूज निकलवाया है कि भाई ये फिल्म पोस्टपोन हो गई, बहुत सारे फैंस डर गए। अगर पोस्टपोन भी हो जाती तो कोई बड़ी बात नहीं है, 2024 में आते, क्योंकि 23 में तो एटीजी 2 आ गया है और हाईएस्ट ग्रोजर इस साल की फिल्म जवान है। dunki आती तो 24 की बन जाती, लेकिन अब dunki आएगी तो फिर जवान टूट जाएगा। एक साल में शाहरुख खान 3 बार ऐसा करेंगे। अगर 24 में आती तो 24 भी अपना ही होता, हालांकि 24 में कोई और फिल्म भी आ सकती है। तो dunki दोस्तों पोस्टपोन नहीं हो रही है, क्लियर है, कंफर्म है।
और इसे ठप्पा लगा ले, मोहर मार ले, जहां गुदवाना है गुदवा ले। शाहरुख खान ने भी कहा था कि भाई कैसे फिक्स करें, माथे पे गुदवा दें, तो भाई जैसे करना है आप कर लें, ये फिल्म पोस्टपोन नहीं होने वाली है। टीम ने ये जानकारी दी है। अब आगे क्या है इसके बारे में हम बहुत जल्द बात करेंगे। देखते रहे FF NEWS, लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Take care.